गाउं को देखिए फ्रेंड, पूरी एमालियन शेली से बनावा गाउं, पूरी एक पाड़ी में उपर से मीचे तक बसा हुआ, पूरी अपने चारवो और अर्याली को समेटे हुए, क्या खुबसूर्त गाउं है फ्रेंड, तो अभी तो देख सकते हैं कि इंजिनियरों का सम में चला हुआ है, लेकिन जो हमारे फुदूर्ग थे, वो भी कोई इंजिनियर से कम नहीं थे, तो देख सकते हैं किस तरह से गाटी के उपर बसाया हुआ, ये छोटा सा गाउं है, छोटा तो क्या काफी बड़ा है, तो कुछ एक घर इमालियन शेली से बने हुआ है, देख में कुछ इस तरह से गाउं को देखने को मिलेगा आपको, तो देख सकते हैं कुछ एक नए गर सिमिंटर्ड से बने हुआ है, नहीं तो पराने देख सकते हैं, लकडियों और पत्रों के ही बने हुआ है, तो ये गर मेरे हिसाब से इस बैली का सबसे बड़ा गार होगा इस देख सकते हैं कितनी खूबसूरती से बनाया हुआ है, इसके डिजाइन देखिए, और ये गाउं के बीच में जाने के लिए रास्ता कुछ इस तरह से हैं, तो देख सकते हैं काफी खूबसूरत गाउं हैं और सभी के सभी गर हिमालिया इंशैली से बने हुए हैं, इस लकड़ियों को देखिए, क्योंकि यहां पर परबारी होती है, तो लकड़ियों के आम तोर पर जरूरत पढ़ी जाती है, तो ब्लॉग को पुरा देखिए, पूरा मजा आने वाला हैं, आलो फ्रेंड, वेलकम मैं चैनल के के पाड़ी, तो कैसे आप सभी है, यह आप सभी म बता नहीं सकते हैं, आपको ब्लॉग ही देखना पड़ेगा फ्रेंड, और देखिए, और मजे कीजिए, वो है हमारे छोटे गाउं का अंदिलमला गाउं का ब्लॉग, तो देखिए पूरा का पूरा ब्लॉग और इंज्वाई कीजिए हमारी बैली को, तो चलिए मिलते हैं खूरती देखिए फ्रेंड, पूरी तरह से अपने प्रकृति की गोद में बसावा गाउं हैं, तो बैसिकली फ्रेंड ये अंदिलमला गाउं हैं, और मेरे घर से अंदिलमला जाने के लिए दो रास्ते जाते हैं, एक माता फूमनी केसों से उते हुए, एक लवाडी बजार से उते हुए, तो ये गाउं के लिए जाने के लिए तो देख सकते हैं, ये फूलों को देखिए फ्रेंड, कई परकार के रास्ते में चलते हुए, आज में माता फूमनी के सह से जाते हुए, आपको बताऊंगा, तो देख सकते हैं, कई परकार के फूल लगे हुए हैं मालि पूल लगे हुए हैं जो कि हमें प्रकृति में सब कुछ संजो के दिया हुआ है बस अब हमें तो सिर्फ संबालना है इने तो किस तरह से संबालते हैं ये अब आम और तुमारे जैसे लोगों के उपरी निर्वर है कई परकार के अलग अलग परकार के फूल मिले मुझे रास् सब्सक्राइब परकार के तो ये मैं चला हुआ हूँ देख सकते हैं रास्ता काफी बढ़ा है ये देखिए रास्ता असान नहीं है नीचे उतरना है अगर आते रहते हैं तो आराम से नीचे उतर जाएंगे और ये बड़े-बड़े अक्रोट के पेड़ ये देखिए काफी बड़े बड़े हैं पूरे-पूरे ये कनोर और अक्रोट के ही पूरे-पूरे पेड़ लगे हुआ है जितनी बड़े-बड़े आपको दिखाई दे रहे हैं ये बड़े बड़े जलाती Air ya ग्व्हा आति जाती है देखिक्ते हैं किसा इसता कितना हरा गारा रास्ता है दे जब भी आप पाड़ों में ऐसे जाएंगी तो कुछ ना कुछ आप गर आप जानते हैं तो खाने पीने की चीज़े आपको भरपूर मिल जाएगी बहुत पैचान होनी चेए उस चीज़ की अगर आप पाड़ी है तो इस पेड़ को तो जानते ही होगे यह जामुन का पेड़ जामुन लगे हो हैं देख सकते हैं चोटे-चोटे अभी आ रहे हैं तो कुछ टाइम के बाद यह पकने के बाद तोड़े काले-काले से दिखाई देंगे तो और इन्हें खाने का अपना ही कुछ अलग मजा है हमारी गोबी देखी होगी फ्रेंड तो काफी बड़ी हो चु देखिए क्या कॉम्सूरत फसल लगी हो यह राजमा की देखिए चोटी-चोटी-चोटी है गोबी-गोबी-गोबी सब्चिया है क्यूंकि इस अभी तरफ गोफी गाई सीजन चला हुआ है और यहीं से ही उपर पहुंचेंगे हम गाउं के लिए इस ही पुल से जाना है हमन यह पुल के लिए ठाकि गिरना जाएं और यह रास्ता यहीं से ही हमने जाना है आगे और यह नदी देखिए लंबा डग नदी की राइक नदी अंदर ली मला नदी यह पुल तो देख सकते हैं फ्रेंड अभी हम गाउं में पहुंच चुके हैं और यह गोबी की फसल लगा लिए और यह देख सकते हैं चादरे लगाई हैं मैक्सिमोस अभी ने कि वरप पड़ता है तो दो चटों के ऊपर ना टिके ताकि गड़ तूटे ना इसलिए असानी से बर नीचे गिर जाए देख सकते हैं डिलान दार चटे और यह सामने स्कूल प्राइमरी स्कूल गाम उ देख सकते हैं और उसके ओपर कुछ गार काफी खूबसूरत हैं तो यह यहां से सामने से उपर देखने में कुछ इस तरह का नजरा दिखाए गिता हैं जो कि इसको मो लेने बड़ा नजरा है थे और बीच में बारे बारे पेड़ आम टॉर गाहों के बीच में देखने को म मिलेगा आपको आदा गाहों मेरे से निचे हैं फ्रेंट तो देखेते हैं काफी खूबसूरत गाहों और आदा मेरे उपर यह देखे हैं जादा गाहों मेरे उपर ही हैं तो यह देखे काफी खूबसूरत हैं और यह घर यहां पर मैं बैठा हुआ हूँ अभी तो यह सामने तो इसा अरो तो यहए देखें यहाँ से हमें क yapmış कैने के लिए निदेखने के कोशी कर रहा हूं इसी यही हम निचे लेक्पर तो यह सब्सक्राइब dw देखने की कोशा है लाए जा रहा है तो देख सकते हैं इसी को कोई कमी ना होगा भी कड़े होके जाना पर देख रहे हैं कि कोई कमी ना रहे हैं और यह देखिए काफी बड़े-बड़े घर बने हुए है यहां उपर थामे कड़ा हुआ है, यहां सामने ही, और यह चोटे-चोटे बच्चे देखें मुर्गी के, क्या खुबसूर्त हैं, और यह सामने खुबसूर्ती गाउं, अंदेले मलाकी, जो की दिल को मोल ले रही है, फ्रेंड, कापी खुबसूर्त गाउं है, यह देखें, अब जो भी नए घर बन रहे हैं, वो ज्यादातर पक्के बन रहे हैं, और यह पुराने घर देखें, जो लकडी और पत्थर के मिक्स करके बनाए हुए है, तो यह देखें, आप बड़े-बड़े घर बने हुए, हमारे पाड़ी घरों की एक बात है कि घर के आगे छोटा स आंगन जुरूर होगा, तो देख सकते हैं आप, कितना बड़ा घर है, और चोटे-चोटे बच्चे उपर से कहलते हुआ रहे हैं, अभी मैं सटक में पहुंच चुका हूँ, तो देख सकते हैं, और यह सेव के कितने बड़े-बड़े पेड़, और यह घरों को देखें, औ और यह रह गाओं उपर, अभी मैं सबसे निचले वाले घर में पहुंच चुका हूँ, तो यही से निचले सटक से उतोर मैंने घर जाना है अभी, और यह सेव के पेड़ देखिए, काफी बड़े-बड़े लगे हुआ है, ब्यू काफी खुबसूरत है इस गाओं का, कभी आए, आप भी तो बताना, और किस-किस का गाओं है यह फ्रेंट, कमेंट बॉक्स में जुरूर बताएं, तो देख सकते हैं, काफी खुबसूरती से भरा हुआ है यह गाओं, और यह देखिए, निचे से कुछ इस तरह का व्यू आ रहा था, तो कितना खुबसूरत अब पत्ते नहीं थे पेड़ों में, यह उस टाइम का है, और यह देखिए, काफी बड़े-बड़े घर, सिमेंटेट और इटो के बनाए हुए, तो देख सकते हैं, क्या जबरजोस्त नजरा, और ज्यादा तर शीशे लगे हुए देख सकते हैं, और यह सामने से उपर से नजरा, जब गाउं अरा-वरा था, तब किस तरह से दिखाई दे रहा था, अब अरा-वरा नहीं है, तो किस तरह से दिखाई दे रहा है, मैंने कहा था फ्रेंट कि दो टाइम का यह बिजन है, देख सकते हैं, कुछ अलग तरह से और कुछ अलग तरह से, यह देखिए, अर प्रेंड और वीडियो की तरह ज्यादा से ज्यादा आया इस वीडियो को भी प्यार दें ये मेरे कूल देपता नराइन जी को देख सकते हैं खड़ी मला खड़ी मला का गाउं देखने में कुछ इस तरह से दिखाई दे रहा था यहांसे इस गाओं के आपको एक खास बात देखने को मिलियो ओगी फ्रेंड की हर घर में शीशे लगे हुआ तो देख सकते हैं कोई पी घर असाने यहीं जहां कि खिड्कियों में शीशे न लगे इस गाउं के यही खास बात लगी हुझे इस गर को भी देखिए इसमें चोटे-चोटे शिशे लगें पुरानी अभेली है यह जबर्दस्ट डिजाइन के साथ और यह रास्ता देखिए पूरा सिमिंटेट रास्ता है यह दूसरी साइट से आएंगे तो यहां से यह फ्रंट है जाउं का और जो मैंने पहले बताया था वह यह दूसरी साइट से आसकते थे मैंने कहा था पहले ही कि वीडियो में मेरे गर से अनुपला जानने के लिए दो रास्ते हैं तो एक साइट से ये फ्रंट है दूसरी साइट से वो दूसरा फ्रंट तक और वीडियो को जादा से जादा लाइक शेयर कोमेंट जुरूर करें फ्रेंड तक बने रही आगले व्लोग तक